गर्मियों में ठंडक देने वाली, घर की सिंपल और सस्ती सी चीज़ों से बनने वाली ठंडी ठंडी आइसक्रीम। सुनते ही मिल रही ना ठंडक, और खाने के बाद तो भाई आनंद ही आनंद। गर्मियों में तो बस यही लगता है कि खाना भले कम मिले, लेकिन कुछ ठंडा मिल जाए। लेकिन रोज़ रोज़ आइसक्रीम कहाँ खरीद सकते हैं हम? बस सिंपल और सस्ती सी चीज़ों से बनने वाली अब रोज़, हर रोज़ घर पर आइसक्रीम। क्या बच्चे, क्या बड़े, मज़ा ही आ जाने वाला है। पूरी गर्मियों में नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपनी रसोई में। आशा करती हूँ आज की रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल होगी। रेसिपी अच्छी लगे ना तो प्लीज़ इसे लाइक और चैनल को ना सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली और फ्रेंड के साथ भी शेयर कीजिएगा। आइसक्रीम बनाने का ये तरीका सबसे आसान और सबसे सरल है और बहुत ही यूनिक है। आप रेसिपी को पूरा देखिएगा, वीडियो के एंड तक बना रहेगा। आइसक्रीम बनाने के सारे टिप्स और ट्रिक्स भी मैं आपके साथ शेयर करती रहूँगी, जो कि आपके वीडियो को पूरा एंड तक देखने को मिलेगा। तो चलिए बना लेते हैं। क्रीम बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मेजरमेंट करेंगे दूध का। तो एक लीटर के बराबर मैं दूध ले रही हूँ और फुल फैट क्रीम दूध का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो यहाँ पर दूध को हमने यहाँ पर कढ़ाई में रख देते हैं और इसमें से आधा दूध हम यहाँ पर निकाल लेते हैं। एक कटोरी के बराबर आप निकाल लीजिएगा। बाकी दूध जो हमने कढ़ाई में ले रखा है ना, इसको गर्म करने के लिए रख देते हैं। इसको पहले हम मेजरमेंट करके एक कप के बराबर साइड में रख देते हैं और ये ठंडा ही हमें चाहिए। तो इसको रख देते हैं साइड में, गैस कर देते हैं ऑन और दूध को यहाँ पर गर्म करने के लिए रख देते हैं। जब तक हम आगे की प्रोसेस करेंगे, दूध भी यहाँ पर अच्छे से उबल जाएगा। जो हमने यहाँ पर दूध लिया था ना एक कप के बराबर, इसको एक मिक्सिंग बाउल में लेंगे। आइसक्रीम बनाने के लिए अगली चीज़ जो हम ले रहे हैं यहाँ पर custard pawdar. custard pawdar मैं ले रही हूँ दो से तीन चम्मच के बराबर। दो से तीन चम्मच के बराबर मैं custard pawdar ले रही हूँ। एक बार हम इसको खरीद लेंगे तो पूरी गर्मियों में एंजॉय कर सकेंगे। हर रोज़ मिलेगी खाने को आइसक्रीम और यहाँ पर मार्केट से भी नहीं लानी पड़ेगी। कस्टर्ड को हमने यहाँ पर ठंडे दूध में घोलना है। इस बात का खास कर ध्यान रखिएगा, गर्म दूध में नहीं नहीं तो कोई लम्स वगैरह, गांठ वगैरह हमें नहीं चाहिए। हमने इसको अच्छे से घोल लिया है। चीनी का मेजरमेंट भी कर लेते हैं। तो एक लीटर हमने यहाँ पर दूध लिया है, तीन चम्मच के बराबर यहाँ पर custard pawdar. एक कप हम यहाँ पर चीनी ले रही पूरी, दूध अच्छे से यहाँ पर उबल गया है। कस्टर्ड को हमने यहाँ पर ठंडे दूध में बिल्कुल भी नहीं डालना है। जब दूध में उबाल आ जाए ना, एक दो उबाल आने दीजिएगा, इस तरीके से चला दीजिएगा। अब हम इसमें कस्टर्ड डालेंगे। कस्टर्ड को पहले थोड़ा सा मिला लीजिएगा। हमने इसको गोल तो रखा है, लेकिन थोड़ा सा नीचे ना लगे, इसलिए हम थोड़ा सा इसको गोलेंगे, क्योंकि बहुत जल्दी इसमें गांठें वगैरह बनने लगती है। अब एक हाथ से यहाँ पर हम करछी चलाते जाएँगे, ऊपर से थोड़ा थोड़ा करके कस्टर्ड डालते जाएँगे। इस तरीके से क्या होता है, एक तो लम्स नहीं बनते, ना तो इसमें गांठें बनते हैं और बहुत जल्दी ये मिल भी जाता है दूध के साथ। तो कंटिन्यू से इसको चलाते रहिएगा। अब अब बिल्कुल भी यहाँ पर करछी को रोकिएगा मत, नहीं तो यहाँ पर नीचे लम्स भी लगने लग जाएँगे और इसमें गांठें भी बनने लगती हैं। कस्टर्ड को हमने रेगुलरली चलाते रहे हैं। अब इसमें एक उबाल भी आ गया तो इसमें ऐड कर देते हैं चीनी। तो चीनी का मेजरमेंट हमने इसलिए पहले ही कर लिया था क्योंकि यहाँ पर हाथ बिल्कुल भी नहीं रुकना चाहिए। थोड़ा भी हम हाथ इधर उधर करेंगे ना तो कस्टर्ड में थोड़ा सा यहाँ लम्स वगैरह, गांठें वगैरह बनने लगती है। तो आइसक्रीम के लिए चीज़ें बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। तो इसको लगातार हम चलाते रहेंगे।
और ये अच्छे से थिक भी हो गया है और इस स्टेज तक हमने इसको पकाना है। गैस का फ्लेम आप मध्यम पे रखिएगा, बिल्कुल हाई फ्लेम पे आप बिल्कुल भी इसको मत पकाइएगा। कंटिन्यू से चलाते रहेगा, बस ज़्यादा कुछ बिल्कुल भी नहीं करना होता है। जब आप खुद बनाकर देखोगे ना कि custard pawder से इतनी सस्ती और सरल ये आइसक्रीम बनती है तो आप ज़रूर से फिर हाथ को रोक नहीं पाओगे, रोज़ इस तरीके की आइसक्रीम बनाओगे। एक बार तो बनता है, ज़रूर से इसे ट्राई करें। बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है और बहुत आसानी से बनती है। बस इसको पकाते रहना है मध्यम फ्लेम पे और जब तक ये थिक ना हो जाए। चीनी हमने डाली थी तो चीनी जब यहाँ पर घुल जाती है ना तो बिल्कुल यहाँ पर अपना मॉइस्चर छोड़ देती है। तो और पकने के बाद अपने आइस क्रिस्टल छोड़ देती है और इससे भी यहाँ पर ये कस्टर्ड थिक भी हो जाता है। चीनी अपने हिसाब से कम और ज़्यादा कर सकते हैं, यहाँ पर आप कंडेंस milk का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको कंटिन्यू चलाते चलाते तीन से चार मिनट हो गए हैं और कस्टर्ड बिल्कुल दिख भी रहा होगा आपको कि साइड से भी लगने लग गया है और एकदम थिक हो गया है। अब जमने वाली कंसिस्टेंसी में आ गया है। अब हम इसकी गैस बंद कर देते हैं और इसको हम जमने के लिए रख देते हैं फ्रिज में। काफ़ी थिक और गाढ़ा हो गया है तो कस्टर्ड milk को हम यहाँ पर रख देते हैं एक बर्तन में और इसको ढक्कन लगा के फ्रिज में रख देते हैं। एक घंटा लग जाएगा इसको फ्रिज में यहाँ पर ठंडा होने में। फ्रीजर में तो बहुत जल्दी ठंडा हो जाएगा, लेकिन हम नॉर्मल फ्रिज में इसको रखेंगे। जब ये पूरी तरह ठंडा हो जाएगा तब हम इसको निकालेंगे। तो मैं यहाँ पर एक मिक्सिंग बाउल ले रही हूँ। अब यहाँ पर हमें क्रीम चाहिए। क्रीम कोई सा भी आप अपने घर के ले सकते हो या फिर फ्रूट क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पर मैंने व्हिपिंग क्रीम ली है, जिसे हम केक वगैरह डेकोरेट करते हैं, तो उसी का इस्तेमाल कर रही हूँ। मैं यहाँ पर ट्रोफोलाइट का ऑनलाइन क्रीम का इस्तेमाल कर रही हूँ। ये बहुत ही अच्छी रहती है किसी भी केक वगैरह के लिए और यहाँ पर आइसक्रीम के लिए परफेक्ट मेजरमेंट के साथ हम यहाँ पर के बराबर ये व्हिपिंग क्रीम का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब हम इसको व्हिप करेंगे तो कोई बड़ा सा बर्तन लीजिएगा। अब हम इसमें क्रीम डालेंगे और इसको व्हिप करेंगे। आप चाहे तो चम्मच से या बीटर से या भी किसी भी चम्मच से, चम्मच से बहुत ज़्यादा समय लगेगा। आप यहाँ पर विस्कर से कीजिएगा। मैंने ना यह जब यह क्रीम निकाली थी तो थोड़ी देर ही पहले निकाली थी। आप ना कुछ यहाँ पर ज़्यादा गर्मी है और पंखा भी नहीं चल रहा है तो ये एक तो पहले आप पंखा चला लीजिएगा, उसके बाद आप नीचे एक बर्तन में बर्फ़ के कुछ पीस रख लीजिएगा। इससे क्या होगा कि अच्छी सी ठंडक रहेगी और बहुत जल्दी यहाँ पर व्हिप हो जाती है। गर्मियों में नहीं तो बहुत जल्दी पिघलने का डर भी रहता है। जो मैंने क्रीम बताई थी ना आपको ट्रोफोलाइट की, बहुत अच्छी क्रीम है, आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें केक वगैरह डेकोरेट के लिए, या फिर यहाँ पर इस तरीके से जब हम आइसक्रीम वगैरह बना रहे हैं तब इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। मार्केट से जो हम आइसक्रीम खरीदते हैं ना, उसमें भी व्हिपिंग क्रीम का ही इस्तेमाल होता है। नॉन डेयरी वाली क्रीम होती है और बहुत ही हल्की फुल्की होती है और बहुत जल्दी फॉर्म में भी आ जाती है, तो ईजिली हैंडल भी हो जाती है। और किसी चीज़ में भी ये डालो आप, चाहे तो केक डेकोरेट करो या फिर आइसक्रीम में डालिए, बहुत अच्छा रिजल्ट देती है।
और बहुत ही ज़्यादा हल्की फुल्की भी होती है। तो यहाँ पर मैं ट्रोपोलाइट का क्रीम का इस्तेमाल कर रही हूँ। केक बनाने के लिए या फिर आइसक्रीम बनाने के लिए इसी क्रीम का आप इस्तेमाल करें। इससे क्या होता है कि आइसक्रीम जब हम खाते हैं ना तो बहुत स्मूथ होती है और खाने में बहुत ही हल्की फुल्की होती है। नॉर्मली जब हम घर की क्रीम से यहाँ पर आइसक्रीम वगैरह बनाते हैं तो थोड़ी सी टाइट सी हो जाती है। वैसे तो आप खुद ही ट्राई करके देख सकते हैं, लेकिन इसकी आइसक्रीम बहुत ही अच्छी बनती है। हमने क्रीम यहाँ पर बीट कर लिया अच्छे से। मार्केट वाली आइसक्रीम चाहिए तो इस तरीके की क्रीम का आप इस्तेमाल करें और भरपूर मात्रा में यहाँ पर एक बार आप डिब्बा खरीद लोगे तो कई चीज़ों में आपका इस्तेमाल भी हो जाएगा। व्हिपिंग क्रीम आजकल हर जगह हर जगह मिल जाती है, ऑनलाइन मिलती है, किसी भी बेकरी की शॉप से आप इसको परचेज़ कर सकते हो। कस्टर्ड भी अच्छे से ठंडा हो गया है। अब हमें क्या करना होगा, एक कस्टर्ड वाला milk जो है ना जमा हुआ हमने फ्रिज में रख दिया था, एक से डेढ़ घंटा हो गया इसको। और अब थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड करेंगे और इसको भी हम साथ में व्हिप कर देंगे। कस्टर्ड यहाँ पर फ्रिज में रखने से काफ़ी गाढ़ा थिक हो गया है। हम इसको यहाँ पर डालेंगे तो बहुत ही सस्ती सी और बहुत ही ईजिली आप यहाँ पर मार्केट से भी अच्छी आइसक्रीम घर पर बना सकते हो। एक डिब्बा खरीदे और पूरी गर्मियों में इंजॉय करें, क्रीम का हो या फिर कस्टर्ड का। एक बार खरीद लोगे तो कई बार आप इसको इंजॉय करके बार बार आइसक्रीम बनाओगे। काफ़ी क्रीम ऐसे आते हैं ना थोड़ी सी स्वीट होती है। यहाँ पर जो हम क्रीम का इस्तेमाल कर रहे हो बिल्कुल भी स्वीट नहीं है, तो यहाँ पर थोड़ा सा suger पाउडर का इस्तेमाल करेंगे। कस्टर्ड में हमने यहाँ पर suger ऐड किया था, वो अपनी क्वांटिटी के हिसाब था, जितना हमारा कस्टर्ड था उसके हिसाब से यहाँ पर suger का इस्तेमाल किया था। जो हमने यहाँ पर क्रीम ली है वो विदाउट suger है, तो इसमें थोड़ा सा suger ऐड करेंगे ताकि ये क्रीम अच्छी सी थोड़ी सी स्वीट भी हो जाए। कुछ बूंदें मैं यहाँ पर आइसक्रीम एसेंस की ले रही हूँ, यहाँ पर वनीला एसेंस का भी इस्तेमाल कर सकते हो। कस्टर्ड का अपना फ्लेवर रहता है, लेकिन जो हमने क्रीम ली है बस हमें तो मार्केट जैसे यहाँ पर आइसक्रीम चाहिए, सेम फ्लेवर वाला, बच्चों को भी वही पसंद आता है। तो कुछ ड्रॉप डाल देते हैं यहाँ पर आइसक्रीम एसेंस का। यहाँ पर आप वनीला एसेंस का इस्तेमाल भी कर सकते हो, जिसको हम यहाँ पर केक वगैरह के लिए इस्तेमाल करते हैं, या फिर रोज़ एसेंस का इस्तेमाल कर सकते हो। कई ज़्यादा फ्लेवर में आते हैं यहाँ पर आइसक्रीम के फ्लेवर वाले एसेंस भी, तो उनका भी इस्तेमाल कर सकते हो। आजकल मैंगो फ्लेवर में आता है, हर चीज़ का फ्लेवर आता है, जो भी आपको पसंद है उसका आप, आप इस्तेमाल कर सकते हो। हमने हल्का सा आइसक्रीम फ्लेवर का इस्तेमाल किया है, कुछ ड्रॉप डाले हैं। आप कोई भी एसेंस का इस्तेमाल कर सकते हो। कस्टर्ड का अपना फ्लेवर रहेगा, इसमें इतना फ्लेवर नहीं आएगा इसका। यहाँ पर आप कई फ्लेवर भी दे सकते हो, साथ में कलर भी आप ऐड कर सकते हो। कई फ्लेवर का बना भी सकते हो और कई इसमें कलर भी दे सकते हो। आइसक्रीम का अलग अलग कलर भी इसमें आप यहाँ पर अपनी चॉइस से दे सकते हो। अब देख सकते हो क्रीम अच्छे से व्हिपिंग हो गई है। अब हम इतना इसको व्हिप करेंगे। साइड साइड चम्मच से इस तरीके से आप इसको लेबल कर दीजिएगा। अब हम इसको एल्युमिनियम फॉयल से एक से डेढ़ घंटे के लिए अच्छे से सेट होने के लिए रखेंगे। बस ये अच्छे से सेट हो जाए और फ्रीजर में रखेंगे। फ्रिज में नहीं, फ्रीजर में ऊपर जहाँ पर अब जमती है। एक घंटा डेढ़ घंटा जितना भी आप रखना चाहते हो उसके हिसाब से आप ये इसको रख सकते हो। रख देते हैं इसको फ्रीजर में और मिलते हैं एक से डेढ़ घंटे के बाद।
जब ये चिल्ड हो जाएगा ना, तब हम इस पर काम करेंगे। तो रख देते हैं और बंद कर देते हैं। मिलते हैं डेढ़ घंटे बाद। अब निकाल लेते हैं यहाँ पर आइसक्रीम। एक डेढ़ घंटे बाद यहाँ पर आइसक्रीम जो है ना, जमने वाली कंडीशन में आ गया है। अब फिर से हम इसको बीट करेंगे। बीट करने से क्या हो गया, बहुत ही हल्की फुल्की और फ्लफी हो जाएगी। मार्केट से भी अच्छी आइसक्रीम हमारे घर पर बनेगी। खाने में इतनी स्वादिष्ट होती है आइसक्रीम, बहुत ही अच्छी लगती है। गर्मियों में बस ठंडी ठंडी आइसक्रीम मिले, वो भी अपने घर की। आप एक बार इस तरीके से बनाकर देखिएगा, आपको बिल्कुल बाहर की आइसक्रीम फिर बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी। मैं यहाँ पर दो ही बार इसको बीट कर रही हूँ, आप दो से तीन बार भी इसको बीट कर सकते हो। जितना आप इसको व्हिपिंग करोगे उतना आपकी क्रीम यहाँ पर लाइट होगी, बहुत ही अच्छी फ्लफी बनेगी और बहुत सॉफ्ट होगी। जो हमने क्रीम इस्तेमाल की है यहाँ पर आइसक्रीम बनाने के लिए, उसका तो कहना ही क्या, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा इससे। यदि आपके पास इस तरीके की कोई व्हिपिंग मशीन नहीं भी हो ना, तो आप क्या कीजिएगा, मिक्सर ग्राइंडिंग जार को लीजिएगा और उसको थोड़ी देर फ्रिज में रख दीजिएगा, जैसे हम क्रीम रख रहे हैं ना उसी तरीके से, और फिर उसमें ग्राइंड कीजिएगा। बस ऑन ऑफ करके पल्स मोड पर रखिएगा, आपकी परफेक्ट हिसाब से यहाँ पर आइसक्रीम बनेगी। आप इस बात की चिंता ना करें कि आपके पास यहाँ पर व्हिपिंग मशीन नहीं है, आप आसानी से यहाँ पर मिक्सर ग्राइंडिंग जार में भी बना सकते हो। मेरे पास ऑलरेडी यहाँ पर आइसक्रीम का डिब्बा था और जो हमने यहाँ पर व्हिपिंग कर रखी है ना क्रीम, उसको डाल देते हैं और इसको जमने के लिए रख देते हैं सात से आठ घंटे के लिए, सेम तरीके से। और सेम फ्रीज़र में यहाँ पर रखेंगे हम, फ्रिज में मत रखिएगा। आप यहाँ पर रात को बना रहे हो तो सुबह इसको आसानी से एंजॉय कर सकते हो, सुबह बना रहे हो तो रात को इसको एंजॉय कर सकते हो खाने के बाद। पूरा आठ घंटा लगता है इसको क्रीम जमने के लिए। यहाँ पर क्रीम डालने के बाद ना थोड़ा सा इस तरीके से टैप टैप कर लीजिएगा आप, और फिर से स्पैचुला से ना इसको प्लेन कर दीजिएगा उस पर ऊपर से। अभी कोई फ्रूट वगैरह कुछ भी नहीं डाल रही हूँ, टूटी फ्रूटी चॉकलेट वगैरह यदि आपको कुछ पसंद है तो ऊपर से आप डाल दीजिएगा और इसको जमने के लिए छोड़ दीजिएगा। आप व्हिपिंग करते टाइम भी उसके बाद आप डाल सकते हो। यहाँ पर एक और ध्यान देने वाली बात, किसी एयर टाइट कंटेनर में ही आप आइसक्रीम को अच्छे से भरिएगा। जब आपके आइसक्रीम का ढक्कन अच्छे से बंद हो तब आइसक्रीम आपकी परफेक्टली जमेगी। यदि आप ढक्कन थोड़ा सा भी खुला होगा ना तो इसमें आइस क्रिस्टल जमने लगेंगे, जो कि आपकी परफेक्टली आइसक्रीम नहीं जमेगी। तो आप टिप्स और ट्रिक्स सारे फॉलो करें। इसको मैंने ना सात से आठ घंटे के लिए रख दिया था, छोड़ दिया था हमने यहाँ पर फ्रीजर में। अब हम इसको चेक करेंगे। तो इस बात का आप ज़रूर से ध्यान रखें कि कोई एयर टाइट कंटेनर में आप यहाँ पर आइसक्रीम जमने के लिए रखें। थोड़ा सा भी इसका कवर थोड़ा सा ढक्कन छूटा रहेगा, कहीं से खुला रहेगा तो यह इसमें आइस क्रिस्टल जमने लगेगी। आइसक्रीम तो हमारी जमी के नहीं, देख लेते हैं। सात से आठ घंटे बाद हम इसको चेक कर रहे हैं। तो देखिए आइसक्रीम बहुत अच्छी परफेक्टली यहाँ पर जमी है, जैसे मार्केट में जमते हैं ना सेम उसी तरीके से। बस यहाँ पर हमें कुछ देर भी इसको रखना नहीं है और तुरंत इसको सर्व करें। देखिए कितनी बढ़िया से आइसक्रीम जमी है, मार्केट से भी अच्छी। कलर तो देखिए बिना किसी भी कलर का हमारा यहाँ पर परफेक्टली आइसक्रीम बन के तैयार है।
तो आप भी बना सकते हो, कोई मुश्किल भी नहीं है, कोई झंझट नहीं है, ज़्यादा ताम झाम भी नहीं है। हमें क्या चाहिए, सिंपल से हमें यहाँ पर custard pawder चाहिए और हमें व्हिपिंग cream चाहिए। बस इन दोनों चीज़ों से आपकी जो आइसक्रीम बनेगी ना मार्केट की, फिर आप यहाँ पर सोचोगे भी नहीं। बस किसी भी एयर टाइट कंटेनर में आप भरिएगा। इस बात का आप ज़रूर से ध्यान दीजिएगा कि आपको एयर टाइट कंटेनर में ही आइसक्रीम को जमाना है। बिना ढक्कन वाले में यहाँ पर आइस क्रिस्टल जम जाते हैं। इस बात का आप ज़रूर से ध्यान रखिएगा कि जब भी आप आइसक्रीम जमाने के लिए रखोगे तो एयर टाइट कंटेनर में अच्छे से रखिएगा। पूरा कवर होना चाहिए तभी यहाँ पर आइसक्रीम अच्छे से जमती है। तो आप अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट वगैरह, नट्स वगैरह जो भी आप पसंद करते हो आइसक्रीम के साथ, इसे सर्व करें। ठंडा ठंडा पूरी गर्मियों में बहुत ही सरल और इजी रेसिपी है फ्रेंड, आप इसे ज़रूर से ट्राई करें। आइसक्रीम से आप कई सारी यहाँ पर रेसिपियाँ भी बना सकते हो, फालूदा बना सकते हो और यहाँ पर और भी कई फ्लेवर में आइसक्रीम बना सकते हो। तो ये तो शुरुआत है, आगे आगे देखिएगा बहुत सारी आइसक्रीम की रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। गर्मियों में ठंडक देने वाली और घर की सिंपल और सस्ती सी चीज़ों से बनने वाली ठंडी ठंडी आइसक्रीम बनके तैयार हो गई है। आइसक्रीम खाने के बाद तो आनंद ही आनंद है। बस सिंपल सा custard pawder और थोड़ी सी यहाँ पर क्रीम का इस्तेमाल करना होगा। एक आइसक्रीम तो हमारी बन के तैयार हो गई है। अब बना लेते हैं यहाँ पर mango ice cream. Mango ice cream बनाने के लिए ना ज़्यादा ताम झाम की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बस सिंपल सा कोई सा भी आम का इस्तेमाल कर सकते हो। Mango ice cream बनाने के लिए यहाँ पर मैं ले रही हूँ दो आम। आप कोई सा भी आम का इस्तेमाल कर सकते हो। इनको मैंने पहले धो लिया था, पानी में रख दीजिएगा, उसके बाद हम इसका छिलका हटाएंगे। Mango, हम किसी भी Mango का यहाँ पर आइसक्रीम बना सकते हैं, लेकिन ध्यान रखना होगा कि काफ़ी सारे Mango में रेशे होते हैं, तो इस बात का आप ध्यान रखें कि रेशे वाले आम यहाँ पर आइसक्रीम के लिए आप ना लें। अब दिख भी रहा है इसमें बहुत सारा पल्प है, मीठा भी बहुत ज़्यादा होता है, तो इसमें suger की मात्रा भी कम ही लगेगी जब हम इसको ग्राइंड करेंगे। किसी भी तरह के आम का इस्तेमाल कर सकते हैं इस आइसक्रीम को बनाने के लिए, क्योंकि सीज़न का आम चल रहा है और प्राकृतिक रूप से आजकल यहाँ पर आम पकते हैं तो काफ़ी मीठे भी होते हैं। बहुत सारे तरह तरह के वैरायटी के यहाँ पर आम भी आ रहे हैं और बहुत सारे मीठे भी आ रहे हैं, यानी कि आजकल आम जो आ रहे हैं ना बहुत ही मीठे आ रहे हैं। हमने सारा पल्प निकाल लिया था, अब निकाल लेते हैं यहाँ पर ग्राइंडिंग जार और इसमें हम ग्राइंड करेंगे इसको। तो एक कप मैं यहाँ पर दूध ले रही हूँ और एक कच्चा है, ताज़ा भी है फ्रेश भी है। आप पहले से उबला हुआ दूध का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन दूध ठंडा होना चाहिए। दूध रूम टेम्परेचर पर भी होगा तो भी चलेगा। क्योंकि आम यहाँ पर बहुत मीठा है तो मैं एक ही चम्मच के बराबर चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप यहाँ पर sugar powder या फिर मिश्री का इस्तेमाल भी कर सकते हो और वो आम पे भी डिपेंड करेगा कि कितना खट्टा है। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो लेते हैं मिक्सिंग बाउल और हम यहाँ पर क्रीम को वीव करेंगे। मैं यहाँ पर ऑनलाइन क्रीम का इस्तेमाल कर रही हूँ जिससे हम केक वगैरह डेकोरेट करते हैं। सौ ग्राम मैं यहाँ पर क्रीम ले रही हूँ।
ना तो फ्रूट क्रीम का, उसका भी इतना बढ़िया रिजल्ट नहीं मिलता है। मैंने कई बार इसको ट्राई कर रखा है, लेकिन घर की मलाई से भी वो यहाँ पर रिजल्ट नहीं मिलता है। एक डिब्बा जो ऑनलाइन क्रीम रहती है उससे हम कई तरह के केक भी बना सकते हैं और इस तरीके की कई तरीके की आइसक्रीम का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अरे हल्की फुल्की भी होती है और बहुत ज़्यादा ये फॉर्म में भी आ जाती है। एक ही मिनट में यहाँ पर क्रीम भी व्हिप हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे मैंगो पल्प, जो हमने यहाँ पर पल्प बनाया है। आपके पास यदि इस तरह की कोई मशीन ना भी हो तो भी चलेगा। आप क्रीम को निकाल लीजिएगा, ग्राइंडिंग जार को थोड़ी देर के लिए यहाँ पर फ्रीजर में रख दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर मैंगो को भी अच्छी तरीके से हमने क्रीम बीट कर लेना। इसी तरीके से हम ठंडी क्रीम को ग्राइंडिंग जार में डालेंगे और मिक्सी को पल्स मोड पर रखेंगे और सिर्फ तीन और चार बार ऑन और ऑफ करके इसको ग्राइंड करेंगे। बस लगातार हमने इसको चलाना नहीं है। इनको दो तीन बार चलाने के बाद हम इसमें डालेंगे मैंगो का पल्प। जैसे अभी दिख रहा होगा आपने, हमने डाला था। मैंगो का पल्प डालने के बाद भी एक बार, एक दो बार ग्राइंड कर लेंगे, जैसे हम यहाँ पर व्हिपिंग कर रहे हैं क्रीम को सेम तरीके से यदि आप ग्राइंडिंग जार पे बना रहे हो। कुछ ड्रॉप यहाँ पर मैंगो एसेंस के भी डाल रही हूँ। मैंगो से हम आइसक्रीम बना रहे हैं तो इसमें इतना फ़र्क भी नहीं पड़ेगा, तो कोई एसेंस ना भी हो तो भी चलेगा। आइसक्रीम को हमने अच्छे से व्हिपिंग कर लिया है। आप देख सकते हो क्रीम यहाँ पर डबल हो चुकी है व्हिपिंग करने के बाद, और मैंगो का पल्प यहाँ पर पल्प होता है तो इसको डालने के बाद भी साइज में डबल हो चुकी है। अब ये जमने की कंडीशन में आ चुकी है तो रख देते हैं हम इसको फ्रिज में। उससे पहले हम इसमें यहाँ पर एल्युमिनियम फॉइल रख लेते हैं और इसको ढक्कन लगा लेते हैं। एक घंटे के लिए रखेंगे इसको फ्रिज में, फ्रिज में नहीं फ्रीजर में, जहाँ हम बर्फ़ जमाते हैं वहीं यहाँ पर रखेंगे एक घंटे के लिए। तो चलते हैं फ्रिज की तरफ, रख देते हैं यहाँ पर इसको फ्रीजर में। एक घंटे बाद ये सेट हो जाएगी काफ़ी हद तक। तो मिलते हैं एक घंटे बाद। फ्रिज को कर देते हैं बंद। एक घंटा हो गया है। अब हम चेक कर लेते हैं आइसक्रीम को। तो इसका कवर हटा लेते हैं और चेक कर लेते हैं। वाह, आइसक्रीम तो काफ़ी हद तक यहाँ पर जमने की कंडीशन में आ चुकी है। और फिर से हम क्या करेंगे, अब इसके बाद इसको फाइनल यहाँ पर व्हिपिंग करेंगे। और अब की बार हम इसको व्हिपिंग करने के बाद जमने के लिए रखेंगे तो उसके लिए हमें चाहिए होगा यहाँ पर ढक्कन वाला कोई सा डिब्बा या फिर कंटेनर हम ले सकते हैं जिसमें बिल्कुल भी हवा कनेक्ट ना होती हो, यानी कि हवा ना जाती हो, उसमें हम यहाँ पर आइसक्रीम रखेंगे। यदि इसमें थोड़ी सी भी हवा जाती होगी तो इसमें क्या जमेंगे आइस क्रिस्टल, यानी कि बर्फ़ पूरी इसमें बर्फ़ जम जाएगी, तो आइसक्रीम खाने में भी अच्छी नहीं लगेगी। और यदि आपको परफेक्ट यहाँ पर आइसक्रीम चाहिए तो आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में इसको अच्छे तरीके से बंद कर दीजिएगा, यानी कि ढक्कन बढ़िया से लगना चाहिए। मैं यहाँ पर आइसक्रीम का ही डिब्बा ले रही हूँ, ये बढ़िया तरीके से यहाँ पर अच्छे से इसमें आइसक्रीम जमती है। इसमें हम भर देते हैं। आइसक्रीम तो जमने के लिए यहाँ पर तैयार है। हम इसका ढक्कन लगा लेते हैं।
ढक्कन बंद करने के बाद बढ़िया से ढक्कन बंद कर दीजिएगा और फिर से यहाँ पर फ्रीजर में रखना है। फ्रिज में नहीं, फ्रीजर में रखना है। पर ध्यान रखना है कि यहाँ पर फ्रिज का बार बार ढक्कन ना खोले। बच्चों के साथ अक्सर घर पर यही होता है कि एक बार देख ली कि आइसक्रीम जमने के लिए रख दी, बस नज़रें उधर ही गाड़े रहते हैं और बार बार फिर ढक्कन खोलना, लगाना, इसी तरीका का प्रोसेस चलता रहता है। तो इस बात का आप ज़रूर से ध्यान रखें कि बच्चे बार बार यहाँ पर फ्रिज ना तो ढक्कन खोले और ना ही आइसक्रीम को चेक करें। छः घंटे हो गए हैं और मैंने ही इसको निकाल भी लिया है। पाँच मिनट पहले निकाला है। आप देख सकते हो इसमें बिल्कुल भी आइस क्रिस्टल बिल्कुल भी नहीं है। इसका कवर बिल्कुल अच्छी तरीके से लगा हुआ था और परफेक्ट आइसक्रीम यहाँ पर जम के तैयार हो गई है। सिंपल से घर की चीज़ों का इस्तेमाल करके बाहर की कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ हमने नहीं डाली है। आइसक्रीम जमाने के लिए हमें बस Mango चाहिए और cream चाहिए। दो चीज़ों से यहाँ पर परफेक्ट आइसक्रीम मार्केट से भी अच्छी बनके तैयार हो जाती है। आप भी बना सकते हो ऐसी आइसक्रीम, बल्कि इससे भी बड़ी आइसक्रीम आपकी बनेगी। आप स्टेप टू स्टेप फॉलो करें और जब पहली बार आइसक्रीम बनाओगे तो बहुत ही अच्छा लगता है। कोई भी बना सकता है आइसक्रीम को। मैंने फर्स्ट टाइम जब आइसक्रीम बनाई थी तो इतनी खुशी मुझे कभी नहीं हुई थी, बहुत ही परफेक्ट बनी थी। मैंने कस्टर्ड की पहली आइसक्रीम आपके साथ शेयर की हुई है। अब देखिए Mango की आइसक्रीम परफेक्ट बन के तैयार हो गई है। ऊपर से आप मन चाहे आपने ड्राई फ्रूट या पर किसी भी आम पापड़ का, मैंने आम पापड़ की रेसिपी आपके साथ शेयर की है, उसी के मैं टुकड़े यहाँ पर सर्व कर रही हूँ। आम के पीस डाल दीजिएगा, मन चाहिए यहाँ पर आप बच्चों के फेवरेट फ्रूट या वगैरह डाल सकते हो। तो यहाँ पर सिंपल और इजी तरीके से हमारी आइसक्रीम बन के तैयार हो गई है। आशा करती हूँ आज की रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल होगी। रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक दें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली और फ्रेंड के साथ भी शेयर कीजिएगा। मिलते हैं एक ऐसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। और अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much friend. Enjoy our recipe. Happy cooking.